Hello guys, how are you? How are you doing? Well, आज मारे पास है Sony का एक camera जो के under 1-like आता है तो camera को बात करने से पहले मैं आपको यह बोग रहा हूँ कि अगर आप camera लेका चाते हो और वो under 1-like आपका budget आप तो आप फिर इस Sony के alpha-zardvay E10 की तरफ देख सकते हो क्योंकि अगर आप mirrorless केना चाते हो तो mirrorless में सबसे मलेगा आपको प्रोड़क्ट वही यह Sony ZV-E10 Canon का R50B आता है Nikon का Z30B आता है लेकिन Sony ZV-E10 I think is the best for content creators अगर आप photography के तब जाना चाते हो तो फिर R10 और R50B आपके लिए best option है तो you can go with that Z30B photography के लिए अच्छा है लेकिन अगर आप particularly content creator हो और videos बनाने में अच्छे videos आपके अच्छे होने ही चाहिए तो आप इसके तरफ चाह सकते हो एक अच्छा camera So let us unbox this camera and see what is inside तो मैंने इसके unbox किया हैं पहले तो आप में द्वारा कर रहा हूँ onbox आपके लिए आपको बताना चाहता हूँ कि ये camera कैसा है इसको open करके मैं इसको थोड़ा बूच चलाऊँगा भी और आपको दिखाऊँगा भी ये camera कैसा है तो पहले आप देख सकते हो यहां पर एक seal होती है sony की और नीचे भी उप होती है make sure कि ये अच्छे से check कर लो आप तो let's see open करते है product को open करने से पहले यहां पर आपको मिल सकता है sony का origin memory card 64GB का जो कि यहां पर लिखा हुआ भी है 64GB यहां पर होगा आपको sony का origin memory card 64GB का तो यहां पर कुछ लिफाव है उसके बाद यहां पर आपको warranty card मिलेगा दो साल की warranty मिलती है इसके साथ हां कि आप दूख सकते हो जड़वी एटन दो साल की warranty इसके साथ मिलती है तो यह है इसका शायर है यूजर मैनोल होगा है यह इतने सारे बहुत पुछ है यूजर मैनोल यह वाला है तो इनको साथ में रखके हम यह देखते हैं तो यह एक sony की app है यहां पर आप राइस्टर कर सकते हो और आप अपना खाली alpha camera के लिए आप देख सकते हो यह alpha camera है alpha camera में आपको alpha series के जो सारे camera है उनमें आपको alpha classroom मिलेंगे जिनमें आपको सिफाय जाए का कैसे चलाती है camera को और वहां पर expertise भी होती है आप प्लीज यह चक्किन कर लेना जब आप ले सकते हो तो यह सब होने के बाद यहां portion में आपको मिलेगा यह है इसकी battery battery I think 1020 mAh 1020 mAh battery sony की छोटी सी अच्छी हैं बाद है इसकी battery तो तो यह है इसका window noise blaster जो केमरा में लगता है इसको इसको सब्सक्राइब रखते हैं यह होगा इसका charger हाँ charger यह इसका charger है sony का आप देख से तो नवर सोनी लिखा हुआ है 5V का charger है इसके अच्छी बात सबसे अच्छी बात टाइप C आती है केबल आप इससे battery back से भी charge कर सकते हो दूसरी battery दाने की जरूरत नहीं है आप इससे charge कहीं भी कर सकते हो तो में इसका charger की lead हाँ तो main part तो यह है यह है camera जब इससे open करते है वह देखिए जी camera यह सुनी अलफा जड़वी इवन APS-C sensor है फुल फ्रेम संसर नहीं है इसमें APS-C sensor आता है फुल फ्रेम संसर अगर आप चाहो तो जड़वी E1 में आता है तो फिर 20000, 230, 250 तक हो जाता है तो वह महिंगा है बहुत यहां पर इसकी mic है जो record करती है बागी 3 अगरास में को mic देने को नहीं मिलेगी तो मैं जी दिखाए था आपको यह wind blast करता है यहां यहां पर ऐसे लगता है हां ऐसे इंसर्ट होता है तो यह है इसकी position यह wind को blast करता है यहां से चल्दी से setup करते हैं और दिखाता हूँ मैं आपको तो यहां पर जो यह हैं यह उपन करके यहां पर इसकी battery memory card तो यहां पर लगता है जो मैंने already insert किया हुआ है तो यहां पर battery लगती है चल्द battery को insert करते है हां ऐसे one click से होगी battery insert इसको off करके ऐसे लगाना पड़ता है तो battery इसकी लग चुकी है तो जब आता है तो battery की charge नहीं होती है मैंने इसे already unbox किया मैंने इसे charge भी किया हुआ है तो charge है जी थोड़ा को तो मैं इसे open करके देखता हूँ तो इस पहने निकालते है अब अच्छे से दिख जाएगा आप देख सकते हो यह इसका fully articulated display है आगे भी गुमता है ऐसे तो content creator जो आपने आपको photo उठाते हैं वीडियो सखाते हैं यह आसा रहेगा और पीछे भी गुमता है नीची भी हो जाता है और ऐसे भी रह जाता है देख सकते हो आप ऐसे गुमा के ऐसे करना होता है ऐसे भी देख सकते हो आप इसमें यह इसका वीडियो का वीडियो आपन करने का बटन तो यह zoom in, zoom out और shutter shutter button यह बला है यह फिर mode change करने का video to audio sorry video to photo to snq यह इसका rotating बटन है तो यह menu यह इसका iOS set करने का बटन है यह delete का बटन है यह photos of video जो आपने capture किया उनको देखने का बटन है यह okay का बटन है इसमें lens नहीं लगा हुआ तो on नहीं होगा इसमें इसलिए मैं lens लगापके देखता हूँ आपको तो खाली body है यह इसके साथ lens आता है 16-50 mm वाला तो वो kit lens है sony का वो इतना अच्छा नहीं perform करता है मैं आपको साइस्ट करता हूँ कि अगर आप लही रही हो तो आप एक prime lens भी ले लो थाकि अच्छे photos और videos उठा ले अगर आप फिर भी kit lens की तरब जाना चाहते हो budget नहीं है उतना तो we can go get kit lens also कोई issue नहीं है बट मेरे हिसाब से आपको prime lens लेना चाहिए 50mm का इंफाल्क लेना चाहिए वह उतना महगा भी नहीं आता तो उससे आपको आसर यहां पर इसको लगता है mount यहां इसको tripod gimbal आप पका सकते हो यह जो है यह यहां पर हाँ तो मैं गोर रहा था कि आप 50mm का इस lens ले सकते हो 1.8 aperture वाला मैंने इस लिए kit lens नहीं लिया क्यूंकि उसकी focal length 3.2 से 5.6 तक vary करती थी जो के background में blur नहीं देती है तो जो मैंने lens के लिया इसके साथ लिया वह prime lens और उसकी focal length 1.8 fix है तो वह 1.8 ही रहेगा तो background में blur भी अच्छा आता है और sharp भी आती है photos तो अगर आप खली body body लेना चाहते हो तो under 1 lakh यह आपको आसनी से मिल जाएगी तो इसके साथ kit lens भी ले सकते हैं लेनिस इंसर्ट करने से पहले इससे मैं आप बोलना चाहता हूँ एक bag आता है इसके साथ यह Sony का bag जिसमें आप इसे carry कर सकते हो कहीं भी यह भी इसके साथ आता है और इसको आप हम lens इंसर्ट करेंगे यह जी lens मेरे पास 50 mm का lens है आप देख सकतो हो 50 mm का focal lens 1.8 fix है DS-DSM तो इससे हम पहले open करेंगे यहां से make sure कि आप इसे वहां पर open करो जहां पर दूल मिट्टी ना हो तो इसमें एक बार दूल मिट्टी गई तो फिर केरवन दिकत आ सकती है तो insert करने से पहले मैं आपको बोलता हूं कि यहां पर emote आता है camera में emote का हर कोई lens आप इसमें insert कर सकते हो लगा सकते हो तो यहां पर एक dot है white dot इस white dot और lens के white dot जो है यह match करना होता है यहां पर लगाना होता है हां लग गया white dot पर white dot और यह थोड़ा सा हां तो इसे ऐसे right की तरफ मोह करके जब तक prick की आवाज नहीं आएगी हां आई नहीं prick की आवाज जब प्रिक की नहीं आवाज आएगी तो यह बंद नहीं होगा वन इस प्रिक की आवाज आगई तो यह बंद हो गया अभी नहीं कुलेगा open करने के लिए यहां पर एक button है इसको press करने पढ़ेगा पहले और फिर इसको anti clockwise direction में rotate करके अब इसे open कर सकते हो अगर आपने ऐसे open किया तो फिर यह mount को harm करेगा उस पर scratch बढ़ सकते हैं तो आप प्लीज जब भी खोलो तो इस button को पहले press करो उसके बाद इसे anti clockwise direction में move करो तो हमारा setup हो गया है complete camera में भी लग चुका है Linux 50mm का तो हम इसे on कर सकते हैं तो on करके हम आपको दिखाने चाहते हैं हाँ जी यह देख लो आप देख सकते हो यह off हो गया camera अगर आप यह setup चाते हो तो यह setup आपको मिलेगा under यह setup आपको मिलेगा 80,000 में आपको 50mm lens मिलेगा इसके साथ और camera body मिलेगी 80,000 आपका budget अगर हैं तो आप 50mm lens और camera body की तरफ से ला सकते हो साथ भी 810 और यह perfect match है content creator और एक videographer के लिए जो videos होता था हाँ एक बात इस lens में यह zoom lens नहीं है यह fix 50mm है उसके अलावा कुछ नहीं है न से कम नों उसके साथ खाली 50mm पे इससे zoom है तो अगर आपका budget 80,000 रॉपीज है तो यह can buy it from online और wherever you want by so just a yeay keहनाता thanks So guys अगर आपका budget 80,000 रॉपीज है तो यह can buy this camera along with this lens also तो 80,000 नहीं आ जाएब यह lens के साथ 50mm lens है जोम वाला नहीं है, इसकी focal length 1.8 है, जो कि फिक्स है, और बेस्ट हैं विडियोग्राफर के लिए, पोर्ट्रेट्स के भी बेस्ट है, इवेंट्स के लिए, शादी के लिए भी बेस्ट है, तो अगर आप चाहते हो कि आप 50mm lens along with this, I think this is best, नहीं मिलेगा आपको मार्केट में, एंट्रे लेल केमरा है, तो इसका नया वर्जन आने वाला है, वो अगस्ते सटमबर 2024 में इंडिया में आजाएगा, तो आप वेर भी कर सकते हो, जार वी बेस्टन का नया वर्जन आने तक, तो you can buy this one also, is better, हाँ, ओके, thanks. तो guys, यह थी इसके unboxing, अगर आप चाहते हो, कि मैं इस पे एक full tutorial लाओं, जिसमें मैं आपको सिखाँगा, कैसे इसे open करते हैं, कैसे इसे start करते हैं, तो आप please comment में लिख लेना फिर, तो मैं फिर एक video बनाओंगा, इस पे full video, जिसमें आपको सिखाँगा, मैं कैसे इसे setup करते कैमरा को, और उसमें आपको full, यह था, सिर्फ, यह video सिर्फ unboxing का था, तो वो मैंने तिखा दी आपके,